नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वर्ल्ड के लार्जेस्ट स्टेडियम के इन्योग्रेशन के बारे में हैं इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि क्रिकेट से जुली सभी खबरे सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल क्रिकेटी लाइप को सबस्क्राइब करें और वीडियो में सारी जानकरी डिटेल में तो वीडियो को एंड तक जरूर देके और साथ ही बेल आइकन दबा कर ओल ओल ओप्शन सेलेक करें बात करें स्टेडियम की खुबियों की तो इसमें काफी सारी खुबिया है पहली बात करें कि इसकी कैपिसिटी कितनी है तो 1,10,000 लोगों की कैपिसिटी इस स्टेडियम में है साथ ही इसमें general floodlights use नहीं की गई है इसके अलावा होलेंड से 580 floodlights मंगाई गई है और इन flood lights की खास बात ये है कि इनकी रोशनी से पीछे shadow नहीं बनती है जिससे की day night matches में और ज़्यादा आशानी रहेगी बात करें stadium के vision की तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जब गुजरात के CM थे उस वक्त उन्होंने इस stadium के बारे में सोचा था 2013 में वे गुजरात cricket association के president थे और उस वक्त उन्होंने ये सोचा था कि world का सबसे बड़ा stadium इस जगा बनना चाहिए और उसके बाद सरदार पटेल stadium को तोड़ कर उसकी जगा पर दुनिया का सबसे विशाल stadium बनाया गया जनरली इस stadium को मोटेरा stadium के नाम से भी जाना जाता है जो कि गुजरात में इस्तित है अब बात करें इस stadium की कोष्ट की तो इस stadium को बनाने में 700 करोड रुपे का खर्चा लगा है अब बात करें इसके इनोग्रेशन की तो डोनाल टरंप 2425 फेरोरी को इंडिया दोरो पर आने वाले हैं और उसी दोरान इस stadium का इनोग्रेशन भी उनी के हातों होने वाला हैं अब अमेरिका में elections भी आने वाले है तो उस हिसाप से जिस तरीके से नरेंदर मोदी के स्वागत के लिए हाओड़ी करके एक program अमेरिका में रखा गया था